चैत्र नवरात्रि आज से शुरू हो रही है और उसी को लेकर मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए महिलाओं की भीड़ भी आना शुरू हो गई। भीड़ के आने के साथ साथ मंदिरों के आसपास मनचलों का जमावड़ा लगना शुरू हो गया है, जिसके चलते रोमियो स्क्वाड के साथ मनचलों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बाइक चेकिंग के साथ साथ मनचलों के सामान की चेकिंग करते हुए मनचलों को चेतावनी दी है। इरादत नगर थाना क्षेत्र के लोहेंटा स्थित माता के मंदिर पर पुलिस ने सघन चेकिंग अभियान शुरू किया, जिसमें एंटी रोमियो स्क्वाड और महिला पुलिसकर्मियों की मदद से जमघट लगाए हुए मनचलों पर शिकंजा कसा है। वहीं चेतावनी देते हुए मनचलों को मंदिर के आसपास से हटाया गया है और भविष्य में दिखने पर बड़ी कार्रवाई की भी बात कही है। वहीं इरादत नगर थाना अध्यक्ष अवधेश कुमार गौतम ने बताया कि शनिवार के दिन से चैत्र नवरात्रि की शुरुआत हो रही है। वहीं पुलिस ने सुबह से ही मंदिर का निरीक्षण किया और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उसके बाद मंदिर के आसपास खड़ी बाइकों की सघन चेकिंग की और कई बाइकों के चालान भी किए गए। वहीं जमघट लगाए मनचलों की तलाशी के साथ बैग की तलाशी लेकर उनको कार्रवाई की भी चेतावनी देते हुए वहां से हटाया गया और कई मनचलों के मास्क के चालान भी पुलिस के द्वारा किए गए। वहीं मंदिर परिसर में एंटी रोमियो स्क्वाड व अतिरिक्त महिला पुलिस कर्मियों की तैनाती के साथ साथ एक एसआई की भी तैनाती सुरक्षा और मनचलों से निपटने के लिए की गई है। वहीं मंदिर के पुजारी ने बताया कि मंदिर पर भीड़ होने के साथ कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है।